Hello everyone, welcome back to our channel. और आज का हमारा पोएम है the rainbow by Christina Georgina Rossetti. तो आइए जानते हैं पोएट के बारे में। क्रिस्टीना जॉर्जिना रोसेटी, इनका जन्म 1830 में हुआ और इनका डेथ 1894 में हुआ। Was an English poet who wrote a variety of romantic, devotional and children's poem. ये एक इंग्लिश पोएट थी। इंग्लिश पोएट मीन्स ये ब्रिटेन से या फिर यूरोपियन कंट्री से बिलोंग करती थी। साथ ही साथ इन्होंने बहुत सारे वैरायटी पोएम्स लिखे हैं जिसमें से रोमांटिक है, डिवोशनल मीन्स भक्ति से रिलेटेड और children's poem. She is perhaps best known for her poem Goblin Market. और ये एक पोएम की वजह से बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी जिस पोएम का नाम है गॉब्लिन मार्केट। तो आइए देखते हैं आज के पोएम में क्या है। तो आज का हमारा पोएम है Rainbow. Rainbow तो हमने बचपन में देखा होगा, आप लोगों ने भी देखा होगा। ये खासकर रेनी सीजन में कभी-कभी नज़र आ जाता है, जिसे देखकर आज भी हम बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं कि ये किस तरह से बन पाता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं पोएम को। Boats sail on the rivers and ships sail on the seas, but clouds that sail across the sky are prettier than these. Boats, छोटी नावें जो हैं वो नदियों में चलती हैं, रिवर्स में चलती हैं। सेल मतलब यहाँ पे तैरना। And ships sail on the seas, और जो बड़े जहाज होते हैं वो समुद्रों में तैरते हैं, सीज में तैरते हैं। But cloud that sail across the sky, लेकिन जो बादल होते हैं, क्लाउड्स होते हैं, वो आकाश में तैरते हैं। अपने आसपास हर रोज आकाश में बादल तैरते हुए देखे होंगे। Are prettier, prettier than these, और ये जो क्लाउड्स हैं ये बोट्स से, रिवर से, शिप से, सीज से, इन सब चीज़ों से सबसे ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। There are bridges on the rivers as pretty as you please, but the bow that bridges heaven and overtops the trees. तो यहाँ पे बहुत सारे ब्रिजेस हैं जो रिवर्स के ऊपर बने हुए हैं और पूरे वर्ल्ड में न्यूयॉर्क ब्रिज है, आपका लंदन ब्रिज है और साथ ही साथ इंडिया में हमारा हावड़ा ब्रिज है। ये सब देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। As pretty as you please, जितना ज़्यादा आप इसके बारे में सोच सकें उससे भी ज़्यादा ये देखने में खूबसूरत लगते हैं। But the bow that bridges heaven and overtop the tree, वो बो, बो मीन्स यहाँ पे धनुष नहीं है, यहाँ पे आधा गोलाकार जैसे हमारा Rainbow होता है। यहाँ पे Rainbow के बारे में बात की गई है, बो का मतलब यहाँ पे Rainbow है। ये क्या करता है, हेवन और अर्थ के बीच में ब्रिज बनाता है। अर्थ हमारा जो पृथ्वी है, हेवन स्वर्ग, इन दोनों के बीच एक रास्ता होता है, ब्रिज होता है। ब्रिज का काम है एक ज़मीन को दूसरे ज़मीन से जोड़ना या एक जगह को दूसरे जगह से जोड़ना। उसी तरह से जो बो टाइप का है या फिर जो Rainbow है वो अर्थ को हेवन से जोड़ने का काम करता है, जो एंड ओवर टॉप्स द ट्रीज, जो पेड़ों के ऊपर से गुजरता है। यहाँ पे जब भी आप Rainbow को देखेंगे तो कहीं ना कहीं से उसका स्टार्टिंग पॉइंट होगा और कहीं पे एंडिंग पॉइंट बादलों में खोया हुआ नजर आता है। तो यहाँ पे इसी चीज़ को दिखाया गया है कि वो पेड़ों के ऊपर से होता हुआ, अर्थ से होता हुआ जाकर के स्काई में या हेवन में खो जाता है या मिल जाता है। And builds a road from the earth to sky is prettier far than this. तो यहाँ पे वो क्या करता है, जो Rainbow है वो रोड बनाता है, एक रोड बनाता है जो अर्थ से स्काई को जोड़ने का काम करता है, पृथ्वी से आसमान को जोड़ने का काम करता है। और इन सभी से, इन सभी से मतलब कि आपका शिप से, बोट से, ब्रिजेस से, स्काई से, इन सबसे भी सुंदर, सबसे ज़्यादा सुंदर होता है हमारा Rainbow. वो बो होता है जो अर्थ और हेवन को जोड़ने का काम कर रहा होता है। यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं Rainbow को। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.